दोस्तों, साल 1965 की blockbuster फ़िल्म waqt ने bollywood फ़िल्मों का एक नया Trend Set किया था, जो कि आगे चलकर काफ़ी पॉपुलर और कामयाब भी रहा था। दोस्तों, ऐसी फ़िल्मों की रोचक जानकारी के लिए प्लीज़ मेरे इस Filmy Parichay चैनल को सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, like और खूब शेयर करके मुझे और भी अच्छी video बनाने के लिए मोटिवेट कीजिए। चलिए जानते हैं फ़िल्म waqt के बारे में।
waqt फ़िल्म साल 1965 में आई एक bollywood ड्रामा hindi फ़िल्म थी, जिसका निर्देशन यश चोपड़ा ने किया था और बी आर चोपड़ा ने इस फ़िल्म को प्रोड्यूस किया था। इस फ़िल्म में मुख्य भूमिका sunil dutt, rajkumar और Shashi Kapoor ने निभाई थी। साथ ही अन्य कलाकारों में साधना शिवदासानी, sharmilatagore, Balraj Sahni, अचला सचदेव, रहमान और मदन पुरी जैसे दिग्गज कलाकार शामिल थे। बी आर चोपड़ा इस फ़िल्म में पहले पृथ्वीराज कपूर और उनके तीनों बेटे राज कपूर, शम्मी कपूर और Shashi Kapoor को लेना चाहते थे, लेकिन चारों में से बस Shashi Kapoor को ही इस फ़िल्म में लिया गया था। waqt फ़िल्म में rajkumar से पहले उनका रोल धर्मेंद्र को ऑफर हुआ था, लेकिन धर्मेंद्र ने इस फ़िल्म में काम करने से मना कर दिया था, क्योंकि धर्मेंद्र उस समय बड़े भाई का रोल नहीं करना चाहते थे। और waqt फ़िल्म में साधना का स्विमिंग सूट चेंज करने वाला सीन सेंसर बोर्ड ने हटवा दिया था, लेकिन बाद में पब्लिक डिमांड के चलते उस सीन को वापस फ़िल्म में रखा गया था। sunil dutt ने भी पहले waqt फ़िल्म में काम करने से मना कर दिया था, लेकिन बाद में यश चोपड़ा के कहने पर sunil dutt इस फ़िल्म में काम करने के लिए मान गए थे। waqt समय के कारण अलग हुआ एक खुशहाल परिवार फिर से जुड़ने की कोशिश में कितनी कठिनाइयों से कई परीक्षाओं से गुजरता है, इस फ़िल्म की बड़ी ही लाजवाब कहानी थी। ये कहानी और इस फ़िल्म के सभी दिग्गज कलाकारों के अभिनय को दर्शकों ने खूब पसंद किया था, जिसकी वजह से यह फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर blockbuster साबित हुई थी। waqt फ़िल्म का बजट 78 लाख रुपए था और इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस पर उस समय वर्ल्ड वाइड छः करोड़ रुपए की ज़बरदस्त कमाई की थी। छः करोड़ रुपए की रकम उस दौर में बहुत बड़ी रकम होती थी। waqt फ़िल्म साल 1965 की सबसे कामयाब फ़िल्म होने के साथ साथ उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म भी बनी थी। इस फ़िल्म की कहानी के साथ साथ इसके डायलॉग भी बहुत ही लोकप्रिय हुए थे। ख़ासतौर पर rajkumar का अभिनय और डायलॉग ऑडियंस को खूब पसंद आए थे, जिनके लिए rajkumar की बेहद तारीफ हुई थी और जिसकी बदौलत इस classic फ़िल्म waqt के लिए rajkumar को उस साल का best supporting actor Filmfare award भी मिला था। इस फ़िल्म की ज़बरदस्त सफलता के बाद से ही एक ही फ़िल्म में कई प्रसिद्ध और दिग्गज कलाकारों को लेकर मल्टी स्टारर फ़िल्में बनने का Trend शुरू हुआ था और ये मल्टी स्टारर फ़िल्मों का Trend काफ़ी सालों तक काफ़ी सफल भी रहा था, जिसके बाद एक ही फ़िल्म में कई कलाकारों को लेकर फ़िल्में बनाई जाती थी और फ़िल्में बहुत ज़्यादा कामयाब और सफल होती थी।
अगर आपने भी ये वक्त जैसी Old classic फ़िल्म देखी है तो ये फ़िल्म आपको कैसी लगी थी ज़रूर बताना दोस्तों। अगर ये video और जानकारी पसंद आए तो मेरे इस पेज को please follow, like and share ज़रूर कीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए दोस्तों। धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।